हे गाइस, देखो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि तंत्रिका कोशिका क्या होता है। आ, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, दो मिनट का वीडियो है, बस आप देख लेना, लेकिन बहुत ही ज़रूरी चीज़ है हमारे बॉडी के लिए भी और हमारे आम लाइफ के लिए भी और पढ़ाई में भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो देखो तंत्रिका कोशिका क्या होता है, सबसे पहले इसको समझते हैं और इसी वीडियो में आप ये भी समझ जाएंगे कि तंत्रिका कोशिका हमारी बॉडी के लिए क्यों इंपॉर्टेंट होता है, क्यों हेलमेट पहनना हमारा क्यों जरूरी है, ठीक है। देखो तंत्रिका कोशिका क्या होता है, ये क्या करता है, इसका काम ये होता है कि किसी भी चीज को सूचना, मतलब माइंड तक या तो सूचना पहुंचाना या फिर माइंड से लेकर शरीर के अंग भागों तक सूचना पहुंचाना, ठीक है। या तो शरीर के अंग से शरीर के अन्य अंग से माइंड तक सूचना पहुंचाना, या फिर या फिर तंत्रिका कोशिका का काम होता है कि माइंड से शरीर के अन्य अंग तक यानी जो सूचना होता है उसको पहुंचाना होता है। देखो जैसे कि मान लो अगर आपको हाथ उठाना है तो सबसे पहले आपका दिमाग काम करेगा कि हाँ मुझे यहाँ पर हाथ उठाना है। तो दिमाग क्या करता है, तंत्रिका कोशिका को बोलता है जाओ हाथ के पास जाओ, उसे बोल दो कि ऊपर उठना है, ठीक है। तो तंत्रिका कोशिका के थ्रू हम लोग क्या करते हैं, यानी कि इन कोशिका और हमारे शरीर के अंदर तंत्रिका कोशिका जो है वो एक नहीं है, ये है सौ अरब, सौ अरब तंत्रिका कोशिका है। तंत्रिका कोशिका कैसे चित्र बनाते हैं, अभी मैं आपको चित्र बनाकर सब कुछ एकदम डिटेल में समझाऊंगा तंत्रिका कोशिका, ठीक है। तो देखो तंत्रिका कोशिका का मतलब यही होता है कि इस तरीके से सूचना पहुंचाते हैं। अच्छा कभी कभार क्या होता है कि ये तो सूचना माइंड से शरीर के अंग तक पहुंचा, अब शरीर के अंग से माइंड तक कैसे सूचना पहुंचाता है, देखो जैसे कभी कभार हम लोग क्या करते हैं, जब जैसे तवा में आपका हाथ हाथ यानी कि मान लो पहुंच गया, ठीक है, आपने हाथ रख दिया, तो फिर हाथ से सूचना जाता दिमाग के पास, जल्दी से हाथ उठाओ, ठीक है, इस तरीके से। तो मतलब कि इस तरीके से ये सूचना का ही काम करता है। अब यहाँ पर समझते हैं, चलो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग इसको बन, इसका चित्र बनाते हैं, कोशिका विभाजन का चित्र कैसे बनाते हैं, ठीक है। अच्छा इसी को Nerve cell भी बोलते हैं, ठीक है, Nerve cell भी इसी को कहा जाता है। अब देखो इसका चित्र ऐसे बनता है, सबसे पहले ये जो है हमारा, ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग न्यूक्लियस। न्यूक्लियस बोले तो न्यूक्लियस, जिसको हम लोग हिंदी में केंद्रक बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पर ये हमारा क्या होता है, सिन, ये हमारा सिंड्रोन होता है, ठीक है। और यहाँ पर इस तरीके से डेंड्रॉन लगे होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, डेंड्रॉन होते हैं। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं डेंड्रॉन, डेंड्रॉन बोलते हैं। इस तरीके से यहाँ पर बहुत से लगे होते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये हमारा क्या होता है, एक्सॉन होता है। ये क्या होता है हमारा, एक्सॉन होता है। इसको हम लोग बोलते हैं एक्सॉन।
और यहाँ पर इस तरीके से तार के जैसे निकला होता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सिनैप्स बोलते हैं, सिनैप्स, सिनैप्स बोलते हैं, ठीक है। और ये हमारा क्या होता है, एक्सॉन होता है, ये एक्सॉन होता है। अच्छा, एक्सॉन एक, देखो सबसे पहले यहाँ पर क्या होता है, इसको ये कैसे कार्य करता है, देखो सबसे पहले सूचना जो होती है वो सबसे पहले यहाँ डेंड्रॉन के पास आता है, डेंड्रॉन आता है उस सूचना को, सॉरी डेंड्रॉन जो होता है वो उस सूचना को सबसे पहले सिंड्रॉन को दे देता है, सिंड्रॉन से फिर न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस से फिर अब यहाँ पर, यहाँ पर क्या होता है कि इस तरीके से जब सिंड्रॉन के पास सूचना पहुंच जाता है तो सिंड्रॉन से ये हमारा एक्सॉन कनेक्ट होता है। एक्सॉन के थ्रू क्या होता है, सूचना हमारा यहाँ से ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके यहाँ पर जाता है और जाने के बाद यहाँ पर सिनेप्स के पास जाता है और सिनेप्स से यहाँ पर इनके ये जो एंडिंग पॉइंट होते हैं सिनेप्स में, यहाँ से क्या होता है इस तरीके से इस सिनेप्स से दूसरा डेंड्रॉन लगा होता है, यानी एक दूसरा कोशिका होता है, ठीक है। इस तरीके से हमारे जो कोशिका होते हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। बताया ना कि हमारे शरीर में इसी तरीके से लगभग सौ अरब कोशिकाएं हैं, यानी कि इसी तरीके की तंत्रिका कोशिकाएं हैं जो इसी तरीके से होते हैं, ठीक है, एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। और किसके थ्रू कनेक्ट होते हैं, सिनेप्स से कनेक्ट होते हैं। तो सिनेप्स से दूसरा डेंड्रॉन होता है, फिर उस डेंड्रॉन के अंदर सिंड्रॉन में सूचना जाएगा, फिर एक्सॉन के द्वारा फिर सिनेप्स जाएगा, फिर दूसरा डेंड्रॉन लगेगा। इसी तरीके से बहुत से हमारे तंत्रिका कोशिका होते हैं, ठीक है। तो ये पूरा उसका चित्र है, मैंने आपको चित्र पूरा बना के बता दिया, ठीक है। एक्सॉन, एक्सॉन का काम क्या होता है, एक्सॉन का काम होता है सूचना को, यानी सिंड्रॉन से लेकर सिनेप्स तक सूचना को पहुंचा देना, और सिनेप्स का काम होता है वो आगे सूचना को पहुंचा दे, ठीक है। इस तरीके से हमारे शरीर के अंग तक सभी बहुत से तंत्रिका कोशिका होते हैं, सब आपस में मिलते जुलते हैं, ठीक है। अब देखो जो एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझने वाली चाहिए है वो ये है कि तंत्रिका कोशिका में सेल डिवीजन नहीं होता है। अच्छा, सेल डिवीजन नहीं होता है तो यहाँ पर क्या होता है, सेल डिवीजन का मतलब क्या हुआ, देखो जिन कोशिका के अंदर सेल डिवीजन होता है यानी उनका विखंडन हो जाता है, उनका खंडन हो जाता है अगर, तो उससे क्या होता है, एक नया कोशिका बन जाता है, ठीक है। अगर एक नया कोशिका बन जाता है, इसके मतलब क्या हुआ, जिनमें सेल डिवीजन होता है उनमें अगर कोई कोशिका यानी बूढ़ा हो गया या बेकार हो गया, खराब हो गया, तो वो दूसरा कोशिका बन जाएगा, यानी सेल डिवीजन उसका हो जाएगा, दूसरा एक नया कोशिका बन जाएगा। लेकिन तंत्रिका कोशिका में सेल डिवीजन नहीं होता, इसके अंदर वो क्षमता नहीं होता कि सेल डिवीजन कर सके। मतलब कि अगर ये एक बार तंत्रिका कोशिका अगर आपका एक बार खराब हो गया तो फिर ये दोबारा से तंत्रिका कोशिका आपका नहीं बन सकता। अगर ये नहीं बनेगा तो फिर दिमाग को यानी सूचना जो पहुंचाने का काम ये करता है। जब दिमाग तक सूचना ही नहीं पहुंचेगा, कोई सूचना ही नहीं पहुंचेगा तो दिमाग काम ही नहीं करेगा। अगर दिमाग नहीं काम करेगा तो फिर आदमी की मौत हो जाएगा। तो देखो दिमाग जब काम करना बंद हो जाता है तभी आदमी की मौत होता है, तो आदमी का मौत हो जाता है, ठीक है। यानी इसलिए हमें तंत्रिका कोशिका को बचा के रखना बहुत जरूरी होता है। तो इसीलिए क्या करते हैं कि कहते हैं ना, जब सर पर चोट लगता है तो कभी कभार लोगों की मौत जाती है। क्यों? क्योंकि उनके तंत्रिका कोशिका वगैरह अगर खराब हो जाते हैं तो फिर वो खत्म हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है, इसीलिए इसीलिए सरकार इतना ज़्यादा दबाव डालती है कि आपको हेलमेट पहनकर ही चलना है। हेलमेट पहनोगे नहीं, सर पे चोट लग जाएगा, तंत्रिका कोशिका अगर आपका खराब हो गया, काम नहीं करेगा तो उससे मौत जाती है। तो यानी सर को बचाकर रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि ये तंत्रिका कोशिका में सेल डिवीजन नहीं होता है, नया तंत्रिका कोशिका नहीं बन पाएगा। एक बार जो तंत्रिका कोशिका है वही तंत्रिका कोशिका काम करता है हमेशा, ठीक है। तो ये ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसीलिए सरकार अगर देखो पुलिस क्या करता है, अगर आपको यानी ट्रैफिक पुलिस होती है, अगर आपको हेलमेट पहने हुए देख लिया था तो आपको नहीं रोकेगा, लेकिन अगर आप हेलमेट नहीं पहने हो तो सबसे पहले आपको रोक लेगा। आपके पास देखो, अगर आप हेलमेट पहने हो तो आपके पास चाहे लाइसेंस हो चाहे ना हो, आपको जल्दी वो रोकता ही नहीं है, मैक्सिमम किसान में वो रोकता ही नहीं है, ठीक है। जाओ सीधा चले जाओ, ठीक है। इसीलिए रोकता है ताकि आप हेलमेट लगाकर चलो, फिर वो आपको पकड़ता है, चालान काट देता है। और आज के चालान काटने का बहुत अच्छा तरीका है, जाओ जाते जाओ, कोई टेंशन नहीं है, सीधा फोटो खींचते हैं, चालान कट जाता है, ठीक है। इसी तरीके से इसलिए चालान काटना जरूरी है ताकि आप हेलमेट पहनो, और हेलमेट पहनना इसलिए जरूरी है ताकि आप सुरक्षित रहो। तो कितना ज़्यादा जानलेवा हो जाता है अगर आप हेलमेट पहन, पहनते नहीं हो, इस वीडियो के थ्रू आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये हमारा तंत्रिका कोशिका होता है। I think आप तंत्रिका कोशिका के बारे में समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, और चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में इसी तरीके से नए। अगर आप अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए रहे हो तो फिर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, क्योंकि ताकि आपको इसी तरीके के इन्फॉर्मेशन यानी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आपको सीखने को मिलती रहें एक सरल भाषा में, ठीक है। तो I think आप समझदार काफ़ी हैं, समझ गए होंगे। सो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video. Video को शेयर जरूर कर देना।